Watermelon halwa बनाने के लिए एक watermelon लेंगे, उसको कट करके उसके सीड निकाल देंगे।
halva बनाने के लिए watermelon लेंगे, उसको कट करके उसके सीड निकाल देंगे।
सीड निकालने के बाद उसकी प्यूरी बना लेंगे।
सीड निकालने के बाद उसकी प्यूरी बना लेंगे।
एक कढ़ाई में हाफ बाउल घी गरम करेंगे। घी गरम होने के बाद उसमें 10 से 12 आलमंड्स ऐड करेंगे। आलमंड्स को थोड़ा फ्राई करेंगे। फ्राई करने के बाद 1 बाउल रवा ऐड करेंगे। रवा को अच्छे से भूनेंगे, ज़्यादा नहीं भूनना है। रवा फ्राई होने के बाद उसमें 1 कप शुगर ऐड करेंगे। शुगर को अच्छे से चलाएंगे। फिर उसमें 1.5 ग्लास watermelon प्यूरी ऐड करेंगे। थोड़ा सा कलर ऐड करेंगे, थोड़ा केसर डालेंगे, अच्छे से चलाएंगे। फिर ढककर 10 से 15 minute तक लो फ्लेम पे पकाएंगे, जब तक कि रवा अच्छे से फूल ना जाए। आलमंड्स को चॉप करके साइड में रख लेंगे गार्निश के लिए। थोड़ा watermelon स्लाइस कट करके रखेंगे फॉर the garnishing. रवा अच्छे से फूल चुका है। अब इसमें इलायची पाउडर ऐड करेंगे। Watermelon halva रेडी है। उसको आलमंड्स और watermelon स्लाइस से गार्निश करेंगे।